कक्षा दस एक्सरसाइज एक पॉइंट एक का पहला प्रश्न है, निम्न संख्याओं का H C F ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम यानी यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग कीजिए। दो नंबर हमें दिए हुए हैं एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस। हमें यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के हिसाब से इनका H C F निकालना है। H C F बड़े से बड़ा वो नंबर होता है जिसके पहाड़े में ये दोनों संख्याएं आती हों। तो इसको कैसे हल करना है, देखिए यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका हमने पढ़ी थी जो कहती है a बराबर b q plus r होता है। इसी प्रमेयिका का हम प्रयोग करेंगे, देखिए कैसे। सबसे पहले आप देखेंगे इन दोनों नंबरों में से कौन सा बड़ा नंबर है। यहां देखिए एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस में से दो सौ पच्चीस बड़ा नंबर है, तो हम जब भाग करेंगे तो दो सौ पच्चीस को अंदर रखेंगे, जो छोटा नंबर है एक सौ पैंतीस उसको बाहर रखेंगे। अब इनको भाग करेंगे तो देखिए ये एक सौ पैंतीस है, दो सौ पच्चीस है, तो यह एक के पहाड़े पर आएगा एक सौ पैंतीस। पांच में से पांच गए जीरो, दो इधर से हासिल लेगा, बारह में से तीन गए नौ, एक में से एक गया जीरो। अब यहां बच गया नब्बे, ये एक सौ पैंतीस से छोटा है, ये आगे भाग नहीं जा सकती। यहां हम यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का पहला स्टेप लिखेंगे, वो है ए। ए था भाज्य, यानी कि मैं यहां लिख रहा हूं नीचे दो सौ पच्चीस बराबर है बी जिससे भाग किया भाजक गुना एक जिससे जो भागफल आया प्लस जो शेष आया नब्बे। ये बन गया a बराबर b q plus r। ठीक है, अभी हम इसको आगे हल करेंगे, देखिए कैसे हल करेंगे। अब ये नब्बे एक सौ पैंतीस से छोटा है, आम भाग में तो हम यहां दशमलव लगाते हैं, लेकिन यहां पर हम क्या करेंगे, H C F के लिए आपने चौथी पांचवी में जब H C F किया था तब भी ये किया था कि H C F के लिए आप क्या करते हैं, इस नब्बे को बाहर कर देंगे, यहां एक नई भाग शुरू हो जाएगी जिसमें अंदर अब दो सौ पच्चीस नहीं आएगा, वो तो खत्म हो गया, अब अंदर आएगा ये वाला नंबर जिससे आपने आखिरी बार भाग किया था, ये यहां आ जाएगा एक सौ पैंतीस। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, नब्बे तो यहां से शेषफल आया था, ठीक है, तो एक सौ पैंतीस जिससे आखिरी बार भाग किया था, ये नब्बे इससे छोटा था, इसलिए अब ये एक सौ पैंतीस अंदर आ गया, नब्बे बाहर आ गया। नब्बे को एक सौ पैंतीस को नब्बे से भाग करना, ये नब्बे के एक के पहाड़े में चल जाएगा, नब्बे एकम नब्बे, पांच में से जीरो निकाले पांच, तेरह में से नौ निकाले चार। यहां पर अब देखिए पैंतालीस नब्बे से छोटा हो गया। यहां पर यूक्लिड विभाजन प्रमेय का फिर से हम अपनाएंगे। कैसे अपनाएंगे, ये बीच में जो होता है जिससे भाग किया वो होता है ए, यानी मैं यहां लिख देता हूं एक बार आपके लिए, ए बराबर बी क्यू प्लस are. ठीक है बच्चों, तो अब देखो एक सौ पैंतीस किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा बी, बी था नब्बे, गुना, ये किससे गुना हुआ, एक से, क्यू है एक प्लस are, are है शेष, शेष कितना बचा हमारे पास पैंतालीस। तो ये आ गया इसका दूसरा स्टेप। हम ऐसे ही इसको आगे कंटिन्यू करेंगे जब तक हमारे पास शेषफल जीरो नहीं आता। अब जैसा हमने यहां किया था पैंतालीस छोटा है तो पैंतालीस अब बाहर आएगा और अंदर क्या आएगा, जिसे आखिरी बार भाग किया था। देखिए आखिरी बार इससे पहले भाग किया गया था नब्बे से, तो नब्बे अब अंदर आ जाएगा। और हम जानते हैं पैंतालीस के पहाड़े में नब्बे आता है, पैंतालीस दूनी नब्बे। तो देखिए हमारा शेषफल जीरो आ गया। इसे भी हम यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के अनुसार लिखेंगे। तो बीच में भाज्य है नब्बे बराबर, पहले है इससे पैंतालीस यानी भाजक है पैंतालीस, बी गुना क्यू शेषफल है दो प्लस are, are शेष सॉरी भागफल है दो और शेषफल है जीरो। मैंने कहा था इसको हम तब तक कंटिन्यू करेंगे जब तक हमारे पास शेषफल जीरो नहीं आ जाता। तो आप देखेंगे कि हमारे पास जो शेषफल है वो जीरो आ गया। अब हमें तो निकालना था एक सौ पच्चीस, पैंतीस और दो सौ पच्चीस का एच सी एफ। तो एच सी एफ ऑफ एक सौ पैंतीस एंड दो सौ पच्चीस कितना होगा एच सी एफ? ध्यान से सुनना, एच सी एफ कितना होगा जिसको आखिरी बार भाग किया गया। आखिरी बार भाग किससे किया गया था? पैंतालीस से किया गया था। आखिरी बार भाग किससे किया गया था? पैंतालीस से किया गया था। इसका मतलब एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस का जो एच सी एफ होगा वो होगा पैंतालीस। याद रखिएगा एच सी एफ होता है बड़े से बड़ी संख्या जिसके पहाड़े में दोनों आते हो, तो पैंतालीस बड़ी से बड़ी संख्या जिसके पहाड़े में एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस आता है। ये एच सी एफ तो हम पांचवी छठी में भी सीखते थे। हमने इस क्लास में क्या किया है, हमने यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के अनुसार लिख लिख कर एच सी एफ निकाला है। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका थी ए बराबर बी क्यू प्लस are. इसके हिसाब से हमने पहली बार इसको लिखा, फिर दूसरी बार इसको लिखा, तीसरी बार इसको लिखा, और ऐसा करने से हमें आखिरी स्टेप में जब शेषफल जीरो आया, सबसे इंपॉर्टेंट यह कि जब शेषफल जीरो आएगा तभी एच सी एफ मिलेगा। शेषफल जीरो आया तो हमने देखा कि एच सी एफ है जिससे आखिरी बार भाग किया गया वो था पैंतालीस। आप इसके बाकी प्रश्न भी कीजिएगा, पहले प्रश्न के बाकी भाग आप कीजिएगा। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर तीन है, किसी परेड में छह सौ सोलह सदस्यों वाली एक सेना की टुकड़ी को बत्तीस सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है। आर्मी में कितने बच, कितने सैनिक हैं? छह सौ सोलह। बैंड में जो उनके साथ ड्रम वाले बैंड वाले होते हैं उन, उनमें कितने सदस्य हैं? बत्तीस। लेकिन दोनों की लाइनें इस प्रकार से बनानी है, दोनों समूहों को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है।
यानी कि अगर आर्मी की बारह लाइनें होंगी, बैंड की भी बारह लाइनें होंगी। आर्मी की यदि दस लाइनें होंगी, बैंड की भी दस लाइनें होंगी। आर्मी की यदि आठ लाइनें होंगी तो बैंड की भी आठ लाइनें होंगी। लेकिन वो कितनी होंगी वो उसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, हम निकालेंगे छह सौ सोलह और बत्तीस का H C F. H C F कैसे निकालना है, जैसे अभी आपने पहले क्वेश्चन में सीखा, ठीक है। इन दोनों में से देखिए छह सौ सोलह बड़ी संख्या है, बत्तीस छोटी संख्या है, इसको पूरा भाग कीजिए। यदि भाग आगे कंटिन्यू हो तो जैसा आपने पिछले स्टेप में किया बिल्कुल वैसा ही इसको कर कर और आपने इनका H C F निकालना है, वही होगी आपके स्तंभों की संख्या। जो भी आपका इसको सॉल्व करके यहां H C F आ जाएगा वही स्तंभों की भी संख्या होगी। उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन को स्वयं से कर लेंगे। Thank you.